नमस्कार स्टूडेंट्स, jeet ias के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। आप सब लोगों को पता होगा एसआई का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है उत्तराखंड सरकार द्वारा। और आपको एक चीज़ पता होगी कि एसआई में अभी सबसे ज़्यादा जो वेटेज है वो maths और रीजनिंग का है, ठीक है। आपके 75 क्वेश्चन मैथमेटिक्स के आने हैं और 25 क्वेश्चन किसके आने हैं आपके, सॉरी 50 क्वेश्चन किसके आने हैं, रीजनिंग के आने हैं, ठीक है। तो आपके लिए जो अभी सबसे ज़्यादा वेटेज है वो किस चीज़ का है, maths और रीजनिंग का है, जो टोटल मिला के 125 नंबर की होगी, ठीक है। तो आपके लिए jeet ias द्वारा यहाँ पर एसआई को टारगेट करते हुए एक बैच बनाया जा रहा है, जिसमें आपको बेसिक्स टू एडवांस सभी तरीके की चीज़ों को ध्यान में रखते हुए maths का एक बैच स्टार्ट कराया जा रहा है, जो मेरे द्वारा स्टार्ट किया जाएगा। मेरा नाम विवेक है। आज से आप सभी लोग मेरे साथ maths सीखेंगे, बहुत आराम से सीखेंगे। पहली बात तो आपको ये बात जाननी चाहिए कि आपके सिलेबस में है क्या-क्या। आपके सिलेबस में बहुत सारी चीज़ें हैं। सबसे पहली बात, अरिथमेटिक आपकी पूरी तौर पर आएगी। अरिथमेटिक मतलब समझते हैं ना सभी लोग, जिसमें आप कहते हो percentage, profit loss, C I S I, ठीक है, और क्या-क्या कहते हैं आप लोग, या जो भी अदर हो गए, ट्रेन वाले क्वेश्चंस हो गए, time speed distance, time and work, जितने तरीके के भी क्वेश्चन होते हैं, मिक्सचर एलिगेशन, रेशियो, एवरेज, चाहे वो टाइम एंड वर्क हो, कुछ भी हो, वो सारे के सारे अर्थमेटिक तो आएगी आएगी, साथ में आपका एडवांस भी आएगी। एडवांस कहने का मतलब क्या है कि आपकी अलजेब्रा पूछी जाएगी, आपकी थोड़ा बहुत ट्रिग्नोमेट्री पूछी जाएगी, आपसे ट्राइंगल, रेक्टेंगल, स्क्वायर, ठीक है, ये सारी चीज़ों से रिलेट करते हुए, सर्कल, इनसे रिलेट करते हुए क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे। तो हम सभी क्या करते हैं, बहुत बेसिक से स्टार्ट करते हुए मैं आपको बहुत बेसिक और बहुत आराम से maths को समझाने का प्रयास करूंगा, जिसमें आप लोग भी मेरा क्या देंगे, साथ देंगे, ठीक है। चलिए मैं आपको पहले कुछ चीजें बता देना चाहता हूं। देखो भाई, सबसे पहली बात, मैं जो टॉपिक स्टार्ट कर रहा हूं आप लोगों के लिए, वो एक बहुत छोटा सा टॉपिक है, जरूरी टॉपिक है, ठीक है। तो वो एक छोटा सा टॉपिक आप लोगों के क्या है, number system. क्या है, number system, ठीक है। number system हिंदी में आप लोग क्या कहते हो, संख्या पद्धति। क्या कहते हो आप जिसे, संख्या पद्धति, ठीक है। संख्या पद्धति, number system. बेसिकली अगर आप देखो तो ये अरिथमेटिक का टॉपिक नहीं है, ठीक है। maths में इसे एडवांस का टॉपिक बोला जाता है, क्योंकि इसमें बहुत तरीके के क्वेश्चंस आते हैं और सारे के सारे क्या हैं आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली बात हमको ये पता होना चाहिए कि किसी एक टॉपिक में कितने तरीके के सवाल एग्जामिनर हमसे पूछ सकता है। देखो भाई, अगर इस टॉपिक की बात करोगे तो इसमें जो सबसे पहला जो क्वेश्चन आप लोगों के लिए बनेगा वो बेसिकली यूनिट डिजिट का बनेगा। किसका बनेगा? यूनिट डिजिट, जिसे आप हिंदी में कहते हो इकाई का अंक, जिसे आप क्या कहते हैं, इकाई का अंक।
दूसरा जो आपका क्वेश्चन बनेगा वो बनेगा आपका number of factors, number of factors, ठीक है। ये अपने आप में इंपॉर्टेंट टॉपिक है मेरे भाई, इससे सवाल आने की संभावना होती है आप लोगों की, जिसे आप कहते हो गुणनखंडों की संख्या, जिसे आप क्या कहते हैं मेरे भाई, गुणनखंडों की संख्या, जिसे आप क्या बोलते हो, गुणनखंडों की संख्या। देखो गुणनखंड में दो तीन टाइप के क्वेश्चन आते हैं, जैसे आपके सामने सबसे पहला क्या आ जाएगा, नंबर ऑफ फैक्टर्स। दूसरा क्या आ जाएगा, नंबर ऑफ इवन फैक्टर्स, मतलब सम गुणनखंडों की संख्या बताइए, ठीक है। जैसे आपसे बोल दिया जाएगा चौदह सौ बयानबे एक नंबर दे दिया, इसके इवन फैक्टर्स कितने होंगे बताओ, या इसके ऑड फैक्टर्स कितने होंगे ये बताइए, या इनके फैक्टर्स का व्युत्क्रम कितना होगा, रेसिप्रोकल कितना होगा, ऐसे ऐसे तक सवाल भी क्या होते हैं फैक्टर्स के रिलेट करते हुए पूछे जाते हैं। जो तीसरा आता है, कभी कभार देखने को एक आध सवाल मिल जाता है इसमें, जिसे आप कहते हो number of zeros, number of क्या कहते हो, जीरो, जिसे आप क्या कहते हैं, शून्यों की संख्या, शून्यों की संख्या, ठीक है। कोई एक फ्रैक्शन दे दिया जाएगा, बोलेंगे इसमें कितने जीरो आएंगे, ठीक है, वो आपको कभी कभार एक आध क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। चौथा जो आता है इसमें most of the important topic, double hashtag करके लिख लेना, जिसे आप कहते हो डिविजिबिलिटी, ठीक है। आप क्या कहते हो, विभाजकता, जिसे आप क्या कहते हैं, विभाजकता। देखो भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मतलब अपने आप में ये अलग ही चीज है, इससे आपको एचसीएफ एलसीएम में भी बहुत मदद मिलने वाली है। विभाजकता डिविजिबिलिटी को हम बहुत आराम से पढ़ने वाले हैं, क्योंकि इससे हमारा एचसीएफ एलसीएम और भी आसान बन जाएगा, ठीक है। और एक जो इसमें लास्ट टॉपिक होता है, लास्ट टॉपिक होता है जिसे आप कहते हो रिमाइंडर, ठीक है, जिसे आप लोग क्या कहते हैं, रिमाइंडर, क्या कहते हो, शेषफल प्रमेय, शेषफल। इससे भी सवाल आपका डेफिनेट, देखो number systems से अगर आपका सवाल बनेगा ना तो मैक्सिमम चांसेस हैं कि या तो वो डिविजिबिलिटी होगा, या तो वो किसका होगा मेरे भाई, या तो वो किसका होगा, रिमाइंडर थ्योरम का होगा, या फिर वो किस चीज का हो सकता है, यूनिट डिजिट का हो सकता है। ये तीन चीजें ऐसी हैं जो मैक्सिमम तौर पर number systems से क्या करी जाती हैं, पूछी जाती हैं। अगर number systems की बात करो तो इसमें पांच तरीके के टॉपिक मैंने आपको बताए हैं, इन्हीं पांच से आपके क्या आने होते हैं, क्वेश्चंस आने होते हैं। इसीलिए बच्चों इस चीज को क्या बोला जाता है, ये एक एडवांस का टॉपिक है, ना कि किसका, अरिथमेटिक का। बात समझ में आई आप सभी लोगों के? चलो कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन मैंने आपको number systems के बारे में दी कि कौन-कौन से टॉपिक हम इसमें क्या करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं। अच्छा, सबसे पहली बात अगर मैं आपसे करूं, ठीक है, आज मैं एक टॉपिक स्टार्ट कर रहा हूं आप लोगों के लिए, बहुत छोटा सा टॉपिक है, समझाने का प्रयास करूंगा, आराम से समझना। सबसे जो पहला टॉपिक है आपका, ये जो पहला टॉपिक है इससे आप क्या कहते हो, यूनिट डिजिट, जिसे आप क्या कहते हैं, यूनिट डिजिट।
यूनिट डिजिट क्या होता है भाई? मैंने कहा था इकाई का अंक, ठीक है, इकाई का अंक। इससे सवाल बन सकता है, ठीक है, क्योंकि देखिए अगर आप maths की बात करोगे ना तो लगभग पिछहत्तर क्वेश्चन है। पिछहत्तर क्वेश्चन आप सोच रहे हैं, पिछहत्तर क्वेश्चन मतलब वो कुछ भी, हर क्वेश्चन एक एक नंबर का है, मतलब पिछहत्तर सवाल आएँगे। अब पिछहत्तर सवाल उसने देने हैं। आपको एक चीज पता है कि अर्थमेटिक का रोल ज्यादा होता है। अगर आप पुराना एसआई का पेपर देखोगे तो अर्थमेटिक का रोल ज्यादा है, मतलब लगभग ये कहानी होगी कि पैंतालीस या पचास क्वेश्चन लगभग लगभग किस चीज के होंगे आपके, अरिथमेटिक के होंगे। बाकी रहे पच्चीस क्वेश्चन तो वो किसके होंगे, अरिथ सॉरी किसके होंगे, एडवांस के होंगे, जिसकी बात मैंने आपसे कही थी, चाहे वो सर्कल हो, टू डी हो, थ्री डी हो, इन सारी चीजों के होंगे। तो वहाँ पर अगर आपसे पूछा जाए तो यूनिट डिजिट क्या पता आपसे एक आध सवाल पूछ ले, ठीक है। वैसे number system का मैक्सिमम क्वेश्चन डिविजिबिलिटी या रिमाइंडर थ्योरम पे बनता है, लेकिन क्या पता यूनिट डिजिट से भी आपसे कोई सवाल पूछ लिया जाए। तो हम इसके कॉन्सेप्ट को बहुत आराम से समझते हैं, ठीक है। कितना आराम से होता है देखिएगा आराम से जरा। चलिए, जैसे सबसे पहली बात आपको पता है यूनिट डिजिट, जैसे मैं कोई एक नंबर लिख देता हूं, जैसे मैंने लिखा four five seven eight nine, कोई भी एक नंबर लिखा, और मैंने अगर आपसे बोला कि इस नंबर का मुझे यूनिट डिजिट बताओ, तो इस नंबर का यूनिट डिजिट आप सभी लोगों को पता होगा कि इस नंबर का जो यूनिट डिजिट है वो कितना है मेरे भाई, नाइन। इस नंबर का अगर मुझे बोला जाए यूनिट डिजिट, अच्छा यूनिट डिजिट हिंदी में तो सभी लोग समझते हैं ना, कि अगर मुझे पूछा जाए कि एक नंबर लिख दिया गया पैंतालीस हजार सात सौ एटी नाइन, आपसे बोला गया कि इसका यूनिट डिजिट बताइए, तो यूनिट डिजिट सभी को पता है कि इसका यूनिट डिजिट कितना होना चाहिए, नाइन होना चाहिए। या मैं आपसे एक और बात कर लूं, ठीक है, मैं आपसे अगर बात कर लेता हूं, मैं आपसे जैसे कहता हूं कि अब आपको कोई अदर नंबर दे दिया गया, जैसे मैंने आपके सामने लिख दिया तेईस प्लस कितना लिख दिया बयालीस, आपसे ये बोला गया कि इस नंबर का यूनिट डिजिट बताइए, तेईस प्लस क्या लिख दिया बयालीस, बोला गया इस नंबर का क्या करो, यूनिट डिजिट बताओ। एक बात आप हमेशा ध्यान में रखेंगे, अगर आपसे यूनिट डिजिट की बात करी गई है तो आपको मतलब भी यूनिट डिजिट से होना चाहिए, आपको मतलब भी किससे होना चाहिए, यूनिट डिजिट से। इसके आगे कितने भी नंबर है मुझे उससे कोई वास्ता नहीं है। यूनिट डिजिट का कॉन्सेप्ट जब भी होता है तो उसमें मतलब ही किस चीज से होता है, आपका यूनिट डिजिट से होता है। इसका यूनिट डिजिट तीन, इसका यूनिट डिजिट दो, मतलब अगर इन दोनों को जोड़ा जाए तो यूनिट डिजिट विल बी कितना मेरे भाई, पांच। यूनिट डिजिट विल बी कितना मेरे भाई, पांच। इसमें किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है, चाहे वो इस तरीके से पूछ ले या फिर इस तरीके से पूछ ले, जैसे आपसे कह दिया जाए तेईस प्लस बयालीस, ठीक है, प्लस इकचालीस, ठीक है, इस तरीके से पूछ लिया कोई भी नंबर, या फोर फोर्टी वन लिख दिया, या कोई भी अदर नंबर लिख लीजिए आप। आपसे पूछा जाए इसका यूनिट डिजिट कितना है, यूनिट डिजिट अगर आपसे पूछा जाए तो आपको मतलब भी किस चीज से होना चाहिए, यूनिट डिजिट से ही होना चाहिए, ठीक है। आपको मतलब भी किससे होना चाहिए, यूनिट डिजिट से। तीन और दो पांच, पांच और एक छह, छह और एक कितना हो गया मेरे भाई, सात। मतलब अगर इस पूरे फ्रैक्शन को अगर मैं जोड़ूं तो इसका जो यूनिट डिजिट बनना चाहिए वो कितना बनना चाहिए मेरे बच्चों, सात बनना चाहिए। इसमें किसी बात को कोई दिक्कत तो नहीं है। चाहे आप गुणा की बात करो, चाहे आप प्लस की बात करो, चाहे आप माइनस की बात करो, इसमें आपको कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। जैसे एक नंबर ले लो, तेईस इंटू पच्चीस, ये नंबर ले लिया मैंने, तेईस इंटू क्या ले लिया, पच्चीस। बोला जाए इस फ्रैक्शन का यूनिट डिजिट बताओ, तो यूनिट डिजिट मतलब आपको क्या करना है, तीन और पांच को ही लेना है। यूनिट डिजिट तेईस का यूनिट डिजिट तीन और पच्चीस का यूनिट डिजिट पांच। बीच में अगर मल्टीप्लाई है तो क्या कर दीजिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए। तीन पंचे होता कितना है, पंद्रह, तो पंद्रह में भी यूनिट डिजिट कितना आया, मतलब पांच। तो इस पूरे फ्रैक्शन का जो यूनिट डिजिट होगा वो कितना होना चाहिए मेरे भाई, पांच होना चाहिए। किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है ना इस चीज में? बहुत आराम से और बहुत शांति से आपको बता रहा हूं। आप पहले तो ये समझो कि यूनिट डिजिट निकाला कैसे जाता है, ठीक है, होता क्या है, उसके बाद तो सवालों पर धीरे धीरे आगे को हम चलते ही रहेंगे। आई बात आप लोगों के समझ में? या आप एक तरीके से और समझ सकते हो, जैसे एक सवाल आ गया आपके पास फोर फोर्टी टू प्लस, या फोर फोर्टी टू मत कीजिए, ठीक है, अच्छा फोर फोर्टी टू कर लीजिए, कोई बात नहीं, फोर फोर्टी फाइव माइनस, ठीक है, थ्री सेवेंटी वन, आपके पास ये नंबर आ गया। बोला जाए इसका यूनिट डिजिट बताइए, बोला जाए क्या इसका यूनिट डिजिट बताइए, तो आप आराम से समझ सकते हो। देखो यहाँ पे यूनिट डिजिट कितना है, दो, यहाँ पर यूनिट डिजिट कितना है मेरे भाई, पांच। जैसे जैसे साइन वैसे वैसे साइन लिखते जाओ। यहाँ माइनस का है, माइनस का यहाँ यूनिट डिजिट कितना है मेरे भाई, एक है, तो ये कितना हो जाएगा, पांच और दो सात, सात माइनस एक कितना हो गया मेरे भाई, छह। मतलब अगर इस फ्रैक्शन का यूनिट डिजिट पूछा जाए तो वो कितना होना चाहिए, छह होना चाहिए। इसमें किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है। देखो भाई बहुत बेसिक से समझा रहा हूँ, एक एक बात क्लियर करते हुए समझा रहा हूँ यूनिट डिजिट क्या होता है। देखो वहां पे ये नहीं पूछा जाएगा, वहां पे आपसे पावर्स में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। किसमें क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पावर्स में। अब उनको कैसे निकाला जाता है, उनके लिए कुछ तरीके होते हैं, उन तरीकों को जानने का हम क्या करते हैं, प्रयास करते हैं, ठीक है। चलिए, जैसे मैंने आपको समझ में आया ना, मैंने कहा इकाई का अंक अगर आपसे पूछा जाएगा तो मैंने कहा आपको सिर्फ इकाई के अंक से मतलब होना चाहिए, बाकी नंबर जो भी है उससे मेरा किसी भी तरीके का कोई वास्ता नहीं है। मुझे मतलब है सिर्फ इस इकाई के अंक से, बाकी कितना बड़ा नंबर हो जाए आगे को मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है। इस बात को आप बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा। चलिए मेरे भाई, मैं अब एक छोटी सी कहानी आप लोगों को बताना चाहता हूं। आपके पास जो बेसिकली क्वेश्चन आएगा ना, वो कुछ इस तरीके का आएगा। देखो पहले क्वेश्चन को जानो कि क्वेश्चन कैसा आएगा, फिर जानेंगे कि उसका सॉल्यूशन किस तरीके से हो सकता है। अगर आपके पास कोई चीज क्वेश्चन आती है तो वो किस तरीके से आएगी आपको आराम से समझना चाहिए। जैसे अगर मैंने बात कर लिया 224 की पावर 341, ठीक है, प्लस 345 की पावर 498, ठीक है, सो ऑन दैट, ऐसे कुछ भी दे सकता है। आपको बोलेगा इन फ्रैक्शंस का यूनिट डिजिट बताइए। आपसे सवाल बेसिकली पावर्स में पूछेगा। हाँ भाई देखो, यूनिट डिजिट में ना पावर्स में भी पूछता है सवाल, फैक्टोरियल में भी सवाल पूछता है। अभी आ-, कुछ बच्चों को पता ही नहीं होगा फैक्टोरियल भी कुछ चीज़ होती है, तो हम उसको धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। थोड़ा बहुत पेशेंस रखना, मैं बेसिक से बता रहा हूँ आप लोगों को, तो थोड़ा बहुत क्या रखेंगे, पेशेंस रखेंगे। जिनको आता है बहुत अच्छी बात है, जिन्हें नहीं आता है उनके भी समझ में सब कुछ आना चाहिए। चलिए, अगर इस तरीके के आपके पास सवाल आ जाए, इनको सवाल को सॉल्व करने के लिए ना कुछ तरीके होते हैं, कुछ रूल्स होते हैं, वो रूल्स आपको याद होने चाहिए। ठीक है, देखो मेरे भाई, maths जो होती है ना वो तीन तरीके से बनती है। सबसे पहला चीज होता है जिसे आप कहते हो फंडामेंटल, जो आपको किताबों पर मिल जाता है। दूसरी चीज होती है कॉन्सेप्ट, और तीसरी चीज होती है ट्रिक। ठीक है, तो आपको एक बात पता होनी चाहिए, मैं जो बताऊंगा वो फंडामेंटल और क्या होगा, कॉन्सेप्ट होगा। ट्रिक पर मैं नहीं जाता क्योंकि ट्रिक एक पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए होती है, पर्टिकुलर तरीके से बनती है, लेकिन कॉन्सेप्ट और फंडामेंटल कभी भी गलत नहीं होता है। इसलिए मैं आपको हमेशा कॉन्सेप्ट की तरफ ज्यादा ले जाऊंगा, तो मेरी बातों को बहुत ध्यान से समझना। अब यहां से आपका रूल नंबर वन स्टार्ट हो जाता है। देखो वैसे ये चीजें तो आपको किताब पर भी मिल जाएंगी, लेकिन इसके बाद भी मैं आपको एक चीज ऐसी बताऊंगा कि आपको इतने सारे रूल्स याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। कुछ सवाल ऐसे होते हैं जो सिर्फ फंडामेंटल से ही बनते हैं, उसी के लिए मैं ये सब आपको बता रहा हूं। ठीक है, जैसे अभी आप धीरे-धीरे जानोगे सवालों का। ठीक है, मैंने आपसे पहला रूल जो बोला, पहला रूल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रख, ध्यान, ध्यान में रखेंगे सभी लोग। मैंने कहा अगर किसी नंबर का, मैंने क्या कहा, अगर किसी नंबर का यूनिट डिजिट, अगर किसी नंबर का यूनिट डिजिट, ठीक है, मैंने क्या कहा, अगर किसी नंबर का यूनिट डिजिट जीरो, एक, पांच और कितना होता है मेरे भाई, छह होता है। जीरो, एक, पांच और कितना होता है मेरे भाई, छह होता है। अगर किसी नंबर का यूनिट डिजिट जीरो, एक, पांच, छह होता है तो इसकी पावर कितना भी कर दो, इसकी पावर को, इसकी पावर को कितना भी कर दीजिए, कितना भी करें, ठीक है, हमेशा यूनिट डिजिट, हमेशा जो यूनिट डिजिट होगा वो आपको क्या मिलेगा, जीरो, एक, पांच और छह, ये ही आपको मिलेगा। अब इसको समझते हैं मैंने कहा क्या है। मैंने कहा जैसे मैंने कोई एक नंबर ले लिया, मैंने क्या ले लिया, एक हजार ले लिया, मुझे निकालना था एक हजार की पावर कितना निकालना था, दो सौ पैंतालीस। मुझसे पूछा गया कि बताओ एक हजार की पावर दो सौ पैंतालीस का यूनिट डिजिट क्या होगा। पहला सवाल आप लोगों के पास, एक हजार की पावर दो सौ पैंतालीस का यूनिट डिजिट क्या होगा। अगर मुझसे ये पूछा जाए, अगर मुझसे ये पूछा जाए तो आपको एक बात ध्यान रखनी है कि किसी नंबर का यूनिट डिजिट अगर जीरो होता है, किसी नंबर का यूनिट डिजिट अगर जीरो होता है किसी नंबर का, देखो नंबर पर ध्यान देना है, किसकी बात करी गई, एक हजार। एक हजार का अगर यूनिट डिजिट देखोगे तो कितना है मेरे भाई, जीरो। मुझे मतलब नहीं है आगे को क्या लिखा गया है, मैंने कहा यूनिट डिजिट मतलब आपको बाकी से मतलब ही नहीं रखना, आपको सिर्फ यूनिट डिजिट से मतलब रखना है, ठीक है। जैसे एक हजार का यूनिट डिजिट देखोगे तो कितना है, जीरो। अब जीरो की पावर में कितना भी आ जाए, मैं यहां पर कोई भी बड़े से बड़ा नंबर लिख लूं, इसके पीछे कुछ भी लगा लूं, दो सौ पैंतालीस की जगह दो लाख पैंतालीस हजार तीन सौ बहत्तर जो लिख लूं, अगर वो निकालना हो तो यूनिट डिजिट ऑलवेज भी कितना होगा मेरे भाई, जीरो होगा। आगे बात समझ में? एक और एग्जांपल से समझो, जैसे मैंने कहा दस हजार हो गया मेरे भाई, अगर मुझे बोला गया इसकी power one five four nine three ये निकालना है, बताओ इसका यूनिट डिजिट क्या होगा। आपको दिख रहा है कि यहाँ पे यूनिट डिजिट जीरो है, तो यूनिट डिजिट जीरो जब भी होता है तो उसकी पावर कितना भी कर दिया जाए तो यूनिट डिजिट ऑलवेज भी है कितना मेरे भाई, जीरो। ऐसी कहानी एक, पांच और छह के साथ भी चलती है। ऐसी कहानी किसके साथ चलती है, एक, पांच और छह के साथ। जैसे एग्जाम्पल से समझते हैं बहुत प्यार से। जैसे मैंने कहा, मैंने कहा एक हजार एक की पावर दो सौ पैंतालीस, लो ये ले लिया। मैंने कहा एक हजार एक की पावर इतना है, बताओ इसका यूनिट डिजिट क्या होगा, बताओ इसका यूनिट डिजिट क्या होगा। तो आपको सिर्फ और सिर्फ किससे मतलब है, इस एक से मतलब है, जो एक हजार एक का यूनिट डिजिट क्या हुआ मेरे भाई का एक अंक एक ही तो हुआ ना। अब एक की पावर में कितना भी ले आऊं उसका यूनिट डिजिट ऑलवेज भी कितना बनेगा मेरे भाई, वन। या मैं लिख दूं जैसे वन थ्री थ्री वन मुझे निकालना है इसका, और पावर में बोल दिया जाए फोर फाइव नाइन जीरो बोल दिया जाए, मुझसे बोला जाए इसका यूनिट डिजिट बताइए, तो यूनिट डिजिट क्या होगा, मुझे पता है कि यहां पर कितना आ गया मेरे भाई, एक आ गया, और एक की पावर अगर मुझे यूनिट डिजिट में दिख रही है मतलब यूनिट डिजिट विल भी कितना होना चाहिए मेरे भाई, वन होना चाहिए। किसी को इस बात में कोई समस्या, दिक्कत, परेशानी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। बहुत प्यार से और बहुत आराम से आपको समझा रहा हूं मैं, ठीक है। फिर इसके बाद तीसरी चीज को समझ लो, ऐसी एग्जांपल पांच के लिए भी समझ लो। जैसे आपने लिख दिया पांच सौ पच्चीस की पावर चार हजार लिख दिया, आपसे बोला जाए इसका यूनिट डिजिट बताओ, आपको अगर यूनिट डिजिट यहाँ पे पांच दिख रहा है, पांच की पावर में कितना भी कर दूं तो यूनिट डिजिट ऑलवेज भी है कितना मेरे भाई, पांच होगा। इसके बाद अगर मैं आपसे बात करूं, एक और एग्जांपल ले लो, जैसे मैंने कहा बारह सौ पच्चीस की पावर बारह सौ पच्चीस कर दिया, बोला जाए इस फ्रैक्शन का यूनिट डिजिट बताओ, यूनिट डिजिट बताना है। अगर इसके यहाँ पे आपको यूनिट में कितना मिल रहा है, पांच मिल रहा है, यूनिट में कितना मिल रहा है मेरे भाई, पांच मिल रहा है, तो उसकी पावर कितना भी हो जाए यूनिट डिजिट विल भी कितना हो जाए, पांच हो जाए। आगे बात समझ में? देखो बच्चों थोड़ा बहुत पेशेंस रखना, ठीक है। अभी मैं जो आपको बता रहा हूँ जीरो एक पाँच छह के लिए बता रहा हूँ।
फिर आपको और नंबर्स के लिए भी धीरे धीरे बता दिया जाएगा। आई बात आप लोगों के समझ में? ये बात सब लोग समझ पा रहे हो? ऐसे ही छह के लिए भी है, कोई एक ऑप्शन लिख लो छह के लिए, छह के लिए भी एक लिख लीजिए, जैसे लिख ली, छह के लिए एक सवाल लिख लीजिए, जैसे आपने लिख लिया 626 की पावर 472, इसका यूनिट डिजिट बताओ। अगर आपसे बोला जाए तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि इसका यूनिट डिजिट अगर 6 है, 6 की पावर मैं कितना भी कर दूं यूनिट डिजिट ऑलवेज भी कितना मेरे भाई 6। यहाँ पर तक किसी को कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। देखो बहुत अच्छे से बता रहा हूं मैंने यूनिट डिजिट निकालने का आपको सबसे पहला रूल क्या बताया, अगर किसी नंबर का यूनिट डिजिट 0, 1, 5 और 6 होता है तो उसकी पावर आप कितना भी कर दें, उसकी पावर आप कितना भी कर दो, यूनिट डिजिट अगर 0 है तो 0 ही मिलेगा, यूनिट डिजिट 1 है तो 1, 5 है तो 5, 6 है तो कितना मिलेगा 6। मैंने एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाया कि यहाँ पर यूनिट डिजिट 0 था तो 0 की पावर मैं कितना भी कर दूं, यहाँ पे जैसे 245 था, ये था 1000 की पावर 245, बताओ इसके इकाई का अंक कितना होगा। तो आपको पता है कि जब यहाँ पर 0 है, यहाँ पर 0 है, 0 की पावर कितना भी कर दूं यूनिट डिजिट ऑलवेज भी है 0, 0 की पावर कितना कर दूं यूनिट डिजिट ऑलवेज भी है 0, या 1 की पावर कितना भी कर दूं यूनिट डिजिट ऑलवेज भी है 1। यहां पर भी इसका यूनिट डिजिट कितना है, इकाई का अंक कितना है, 1 है, 1 की पावर कितना भी कर दिया जाए यूनिट डिजिट कितना हो गया मेरे भाई, 1 हो गया। आप यहां पे देखो 5 यूनिट डिजिट आ जाए तो यूनिट डिजिट 5, 5 की पावर कितना कर दीजिए कोई मतलब नहीं है, आपको जो आंसर मिलेगा यूनिट डिजिट वो कितना मिलेगा 5। और वैसे ही कहानी किसकी है मेरे भाई, 6 की। तो इस रूल को लिखने का तरीका क्या है, पहली बात तो वो समझो। इस रूल को लिखने का तरीका क्या है आप लोग समझते हैं। Rule number one, rule number one आप इस तरीके से लिख सकते हो कि अगर जीरो की पावर एन कर दिया जाए तो हमेशा यूनिट डिजिट आपको कितना मिलेगा, जीरो मिलेगा। जीरो की पावर अगर एन कर दिया जाए तो यूनिट डिजिट आपको कितना मिलेगा, जीरो कर दिया जाएगा। ये आपका ऐसा समझ लीजिए यहां पर लिखा हुआ है यूनिट डिजिट, ठीक है, या मैं हिंदी में भी लिख देता हूं इकाई का अंक, ठीक है, इकाई का अंक, ठीक है। अगर आपका यूनिट डिजिट जीरो है उसकी पावर एन, एन मतलब एन मतलब आप कितना भी कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं आनी। एन मतलब वो एक से लेकर अनंत तक कोई भी संख्या हो सकती है, आपको हमेशा यूनिट डिजिट कितना मिलेगा, जीरो मिलेगा। ऐसे ही सेम कहानी वन की भी होती है, वन की पावर एन तो यूनिट डिजिट ऑलवेज भी है कितना, वन। ऐसी कहानी फाइव की होती है, फाइव की पावर एन तो यूनिट डिजिट ऑलवेज भी है कितना, फाइव। ऐसी कहानी सिक्स की होती है, सिक्स की पावर एन कर दोगे तो यूनिट डिजिट ऑलवेज भी है सिक्स। तो ये बात सभी के ध्यान में रहेगी। बहुत अच्छे तरीके से मैंने आपको बताया। जीरो, एक, पांच और छह के लिए मैंने आपको कुछ कॉन्सेप्ट बताए। मैंने आपको क्या बताया कि इनकी पावर आप कितना भी कर दीजिए यूनिट डिजिट हमेशा आपको कितना मिलता है, अगर जीरो है तो जीरो, एक है तो एक, पांच है तो पांच, छह है तो कितना मेरे भाई छह। अब सवाल अब किस तरीके से आएगा उस बात को भी जानो। बेसिक सवाल को समझते हैं। जैसे आपके सामने क्वेश्चन लिख दिया गया, जैसे आपके सामने क्वेश्चन लिख दिया गया 545, 545 की पावर 490, ठीक है, प्लस फाइव फोर नाइनटी सिक्स की पावर थ्री नाइन्टी आपके सामने ये लिख दिया गया, ठीक है, पहला सवाल बोल दिया गया और आपसे बोला इस फ्रैक्शन के इकाई का अंक बताइए, इस फ्रैक्शन के इकाई का अंक। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पे यूनिट डिजिट कितना दिख रहा है मेरे भाई, पांच। अब पांच की पावर में कितना भी कर लूं, ये पांच की पावर में कितना भी कर लूं, यूनिट डिजिट हमेशा मेरे को कितना मिलता है, पांच। पांच की पावर में कितना भी कर लूं, यूनिट डिजिट हमेशा मेरे को कितना मिलता है, पांच मिलता है। तो पांच इस वाले पूरे फ्रैक्शन का यूनिट डिजिट कितना आएगा, पांच। और यहां भी आपको पता है यहां यूनिट डिजिट कितना है, छह। छह की पावर कितना भी कर लो यूनिट डिजिट छह मिलता है। छह की पावर कितना कर लो यूनिट डिजिट छह मिलता है, मतलब इस वाले फ्रैक्शन का भी जो यूनिट डिजिट होगा वो कितना होगा मेरे भाई, छह। अच्छा छह और पांच प्लस, बीच में प्लस का साइन था प्लस, माइनस का साइन है माइनस, डिवाइड का साइन है डिवाइड, जो भी है आप वो करेंगे, ठीक है। तो छह और पांच टोटल मिला के कितना हो गया मेरे भाई, ग्यारह। अब ग्यारह में भी यूनिट डिजिट क्या होगा मेरे भाई, ये वाला जो वन है वही आपका क्या हो जाएगा, यूनिट डिजिट। आपको इन दोनों को जोड़ के कितना आया मेरे भाई, ग्यारह आया। ग्यारह मतलब क्या होता है मेरे भाई, यूनिट डिजिट कितना आ जाएगा इस पूरे फ्रैक्शन का, वन आ जाएगा। इसमें किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है ना, आराम से समझ में आ रहा है सभी लोगों को। सवाल किसी भी तरीके से दिया हो सकता है, आपको टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। जैसे एक और क्वेश्चन को समझ लो आराम से, ठीक है, अपने मन से कोई भी रैंडम क्वेश्चन उठा लो। जैसे आपने कहा एक हजार या दस हजार की पावर फोर नाइन्टी सेवन प्लस आपने कहा पांच सौ छब्बीस की पावर, ठीक है, वन ट्वेंटी थ्री प्लस आपने कह दिया चार सौ इकतीस की पावर फोर नाइन्टी सेवन कह दिया आपने, ठीक है, इतना कह दिया। और आपके पास चलो एक और आ गया, छह के लिए भी यूज कर लेते हैं, तो कोई भी एक नंबर ले लीजिए, सात सौ छब्बीस की पावर नाइन फोर्टी वन। आपसे अगर बोला जाए इस पूरे फ्रैक्शन का यूनिट डिजिट बताइए तो आप सभी लोग बता देंगे, मैं ऐसी आशा करता हूं। जीरो है यूनिट डिजिट तो कितना होना चाहिए, जीरो। छह है यूनिट डिजिट तो कितना होना चाहिए, छह। एक है यूनिट डिजिट तो कितना होना चाहिए मेरे भाई, एक। यहाँ यूनिट डिजिट छह है तो कितना होना चाहिए मेरे भाई, छह। अब सबको ऐड कर दो, छह छह बारह और एक तेरह, तेरह प्लस जीरो कितना होता है, तेरह होता है। यानी कि इस पूरे फ्रैक्शन का जो यूनिट डिजिट आना चाहिए वो कितना आना चाहिए मेरे भाई, थर्टीन आना चाहिए। किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है। मैंने सिर्फ एक रूल बताया आप लोगों को कि जीरो एक पाँच छः जहां जहां पर भी आता है उसकी पावर कितना भी कर दिया जाए, यूनिट डिजिट ऑलवेज भी है जीरो छः, मतलब जीरो एक पाँच और छः ही आपको मिलते हैं। इसमें किसी को कोई दिक्कत की बात तो नहीं है ना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। अच्छा अब आपके लिए ये तो हो गया, देखो एक रूल और याद करेंगे इसके बाद, ठीक है। देखो देखो मैं जहां तक है कोशिश करूंगा कि आपको रूल्स कम से कम याद कराए जाएं, ठीक है।
मैं आपको इसके बाद यूनिट डिजिट निकालने का एक यूनिक कॉन्सेप्ट बताऊँगा, ठीक है, जिससे आप यूनिट डिजिट क्या कर सकते हो, विदाउट एनी रूल्स आप क्या कर सकते हो, पता कर सकते हो। मैं बहुत अच्छे तरीके से आपको एक ऐसा तरीका बता दूँगा, साइकिलिंग फैक्टर बता दूँगा कि आप हर किसी नंबर का यूनिट डिजिट निकाल पाओगे। सिर्फ एक ही तरीके से आपको हर नंबर के लिए अलग-अलग याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, पर थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे। कैसे, आराम से समझते हैं। रूल नंबर टू जो होता है वो बेसिकली चार और नौ के लिए होता है। किसके लिए होता है? फोर और किसके लिए होता है? नाइन के लिए होता है। रूल नंबर टू जो है आपका वो किसके लिए है? फोर और नाइन के लिए। देखो मैं ये रूल क्यों बता रहा हूं आपको अगले सवालों पर पता चलेगा, क्योंकि सवाल कुछ ऐसे आते हैं जो सिर्फ बेसिक से ही बन पाते हैं, ठीक है, इसलिए बेसिक बताना कभी-कभी बहुत जरूरी हो जाता है। जैसे आपको बोला जाए, जैसे मैं चार की पावर एक करूं तो मेरे को कितना मिलेगा? चार एकम कितना होता है? चार। अच्छा, चार की पावर अगर दो करूं तो कितना होगा? चार की पावर दो कितना होता है मेरे भाई? सोलह होता है। चार की पावर दो कितना होता है? सोलह। अच्छा, जैसे चार की पावर तीन करूँगा तो कितना आ जाता है मेरे भाई? चौसठ आ जाता है। अच्छा, वैसे ही मैं चार की पावर चार करूँगा तो कितना हो जाता है मेरे भाई? दो सौ छप्पन हो जाता है। कितना हो जाता है मेरे भाई? दो सौ छप्पन हो जाता है। चार की पावर चार करो तो चार चौको कितना हो गया? सोलह, चार छक चौबीस और एक कितना हो गया? पच्चीस, दो सौ छप्पन हो जाता है। मतलब चार की पावर एक करोगे तो यूनिट डिजिट कितना मिलेगा? चार। चार की पावर दो करोगे यूनिट डिजिट कितना मिलेगा आपको? छह। चार की पावर तीन करोगे तो यूनिट डिजिट कितना मिलेगा आपको? चार। और चार की पावर चार करोगे फिर से यूनिट डिजिट आपको कितना मिल जाएगा? छह। तो यहाँ से ना आप एक पैटर्न क्या करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं। यहाँ से आप एक पैटर्न को क्या करते हो, ऑब्जर्व करते हो। आप सब लोगों को एक चीज तो पता रहती है ना, देखो सब लोगों को एक चीज तो पता होती है ना कि सम संख्याएँ क्या होती हैं। सम यानी कि क्या कहते हो जिसे आप इवन नंबर्स कहते हो। इवन नंबर्स क्या होते हैं? जिन संख्याओं का यूनिट डिजिट मतलब इकाई का अंक जीरो, दो, चार, छह और क्या होता है मेरे भाई आठ होता है, वो कैसी संख्याएँ कहलाती हैं आपकी? सम संख्याएँ कहलाती हैं। अच्छा, विषम संख्याएँ क्या होती हैं? विषम संख्याएँ क्या होती हैं जिन्हें आप क्या कहते हो, ऑड नंबर्स कहते हो। ऑड नंबर्स क्या होते हैं? जिनका यूनिट डिजिट दो, चार, छह, आठ नहीं होता, जिनका यूनिट डिजिट दो, चार, छह, आठ या फिर जीरो नहीं होता है, जीरो नहीं होता है, वो क्या कहलाते हैं? विषम नंबर। जैसे अगर मैं बात करूँ एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस कैसी संख्या है? यूनिट डिजिट चार है, मतलब ये कैसी संख्या होगी? सम संख्या। वहीं अगर मैं बात कर लूँ एक सौ पैंतालीस की, वहीं अगर मैं बात कर लूँ एक सौ पैंतालीस, तो एक सौ पैंतालीस में जो ये पांच आया इसकी वजह से या तो जीरो, दो, चार, छह, आठ होता तो वो सम संख्या होती है। अगर इसके अलावा कोई और नंबर है, मतलब ये कैसा नंबर है मेरे भाई? ऑड नंबर है। मतलब ये कैसा नंबर है मेरे भाई? ऑड नंबर है। आ गई बात समझ में? जब हम यहाँ पे तक की कहानी को समझते हैं, जब हम ये वाली कहानी को समझते हैं, हमने क्या देखा कि चार के लिए एक स्पेशल रूल काम करता है कि चार के लिए जब भी उसकी पावर ऑड, ऑड यानी कि क्या कहते हो आप जिसे हिंदी में विषम, या फिर दूसरी चीज क्या कहते हो आप, यानी कि क्या हो जाता है इवन, ठीक है।
ये देख लिया, ठीक है। तो चार के लिए हम एक पैटर्न को ऑब्जर्व करते हैं। चार के लिए हम क्या करते हैं मेरे भाई, एक पैटर्न को ऑब्जर्व करते हैं और वो पैटर्न क्या होता है मेरे भाई, आराम से समझो, ठीक है। चार के लिए जब हमने पैटर्न ऑब्जर्व किया, अगर चार की पावर कोई विषम संख्या है, अगर चार की पावर कोई विषम संख्या है, अगर चार की पावर एक और तीन कैसी संख्याएँ होती हैं, विषम संख्याएँ, अगर चार की पावर कोई विषम संख्या है तो हमेशा हमको यूनिट डिजिट कितना मिलता है मेरे भाई, चार मिलता है। तो हमेशा हमको यूनिट डिजिट कितना मिलता है, चार मिलता है। वहीं हम देखते हैं कि चार की पावर जब एक संख्या सम होती है, चार की पावर में जब एक इवन नंबर होता है, चार एक इवन नंबर है, दो एक इवन नंबर है, तो आपको यूनिट डिजिट कितना मिल रहा है, छह मिल रहा है। तो ये चार के लिए बेसिक रूल बन जाता है। बेसिक रूल क्या बन गया कि अगर चार की पावर में कोई विषम संख्या है, चार की पावर में अगर कोई विषम संख्या है तो यूनिट डिजिट अपने आप चार होगा। <coughs> और चार की पावर में अगर कोई सम संख्या है तो यूनिट डिजिट हमेशा कितनी होगी मेरे भाई, छह होगी। ये बात आप लोगों को समझ में आई? जैसे एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, आराम से एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं मेरे भाई, समझो, ठीक है। जैसे मैं एक एग्जाम्पल लिख देता हूं, यहां पर लिख देता हूं, ठीक है, यहां पर एक एग्जाम्पल लिख देता हूं आपके सामने, आपके सामने एक एग्जाम्पल लिख देता हूं। जैसे मैंने आप लोगों से कहा कि मैंने कहा 444 की पावर 497, मैंने बोल दिया इस फ्रैक्शन का यूनिट डिजिट बताओ, इस फ्रैक्शन का क्या बताइए, यूनिट डिजिट बताइए। तो आपको एक चीज पता है कि यहां पर यूनिट डिजिट कितना है मेरे भाई, चार। यहां पर यूनिट डिजिट है कितना मेरे भाई, चार। मतलब चार की पावर में, चार की पावर में, अच्छा बताओ चार सौ सत्तानवे सम संख्या हो गया विषम, क्योंकि यहां पर यूनिट डिजिट दो चार छह आठ और जीरो नहीं है, मतलब ये कैसी संख्या है, विषम संख्या है। अगर ये विषम संख्या है, चार की पावर जब भी विषम संख्या होती है तो इस पूरे फ्रैक्शन का यूनिट डिजिट कितना होना चाहिए मेरे भाई, चार होना चाहिए। बात समझ में आ गई सभी लोगों को। फिर वैसे ही मैंने आपसे एक और बात, एक और समझ लो, जैसे 444 की पावर अगर मैं यहां पे लिख दूं 496 लिख देता, तो यहां पर यूनिट डिजिट तो आपका कितना है मेरे भाई, चार, लेकिन यहां पे जो पावर है वो कैसी हो गई, यहां पे जो पावर है वो कैसी है, ऑड पावर है। कैसी पावर है मेरे भाई, विषम पावर है। अगर पावर में विषम है, घात में विषम है, तो यूनिट डिजिट हमेशा चार होगा। अगर पावर में सम संख्या है, पावर में कैसी संख्या है मेरे भाई, इवन, इवन यानी कि कैसी संख्या है मेरे भाई, सम संख्या है। अगर पावर में सम संख्या है तो यूनिट डिजिट ऑलवेज भी है कितना मेरे भाई, सिक्स। ये चार का आपके लिए बेसिक रूल होता है, बहुत आसान है, ठीक है। देखो कैसे आया, क्यों आया, कोई लोग डायरेक्ट बता देते हैं कि चार की पावर अगर क्या कहते हैं विषम होता है तो क्या कहते हैं चार आएगा, चार की पावर सम होता है तो कितना आएगा, छह आएगा। मैं आपको आराम से समझा रहा हूं कि ऐसा होता क्यों है, ठीक है। हम जब चार के पावर्स में आगे बढ़ते रहोगे ना, आप चार की पावर पांच निकालोगे आपको यूनिट डिजिट वहां पे चार मिलेगा, चार की पावर छह निकालोगे यूनिट डिजिट वहां पे आपको कितना मिल जाएगा, छह मिल जाएगा। ये बात हम क्या करते हैं फिर, तब हम पैटर्न ऑब्जर्व करते हैं कि जब जब पावर क्या हुई आपकी ऑड हुई, जब जब पावर आपकी ऑड हुई, जब जब पावर आपकी ऑड हुई तो आपको यूनिट डिजिट कितना मिला मेरे भाई, चार मिला। और जब जब पावर आपकी इवन हुई तब तब यूनिट डिजिट आपको कितना मिला मेरे भाई, छह मिला। इसमें किसी को कोई दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए, बहुत आराम से और बेसिक तरीके से आपको समझा रहा हूं, ठीक है। चलिए ये वाली कहानी भी सबके समझ में आ गई है। वैसे ही सेम कहानी नाइन के लिए भी रिपीट होती है, वैसे ही सेम कहानी किसके लिए भी रिपीट होती है, नाइन के लिए भी। आप जब नाइन की पावर एक करोगे तो कितना मिलेगा, नाइन। वैसे ही नाइन की पावर टू करोगे तो तब भी आपको कितना मिलेगा, नाइन का स्क्वायर, नौ का स्क्वायर कितना होता है, एट्टी वन, यानी यूनिट डिजिट कितना मिलेगा, वन मिलेगा। यूनिट डिजिट कितना मिलेगा आपको, वन मिलेगा। अगर आप नाइन की पावर थ्री करोगे तो सेवन टू नाइन होता है, मतलब फिर से यूनिट डिजिट आपको कितना मिल जाएगा, नाइन। फिर वैसे ही नाइन की पावर अगर आप फोर करोगे तो वहां पर फिर से यूनिट डिजिट आपको कितना मिल जाएगा मेरे भाई, वन मिल जाएगा। इसमें किसी को कोई दिक्कत की बात तो नहीं है। तो यहां से भी हम नौ के लिए एक पैटर्न को ऑब्जर्व करते हैं। पैटर्न को ऑब्जर्व किया जाता है कि नौ के लिए जब भी क्या होता है भाई, ऑड नंबर होता है। ऑड यानी कि कैसा नंबर होता है मेरे भाई, विषम संख्या होती है। नाइन की पावर में जब भी विषम संख्या होगी यूनिट डिजिट हमेशा कितना मिलेगा, नौ। और जब भी क्या कहते हैं हमारे पास सम संख्या होगी, इवन नंबर होगा, तो यूनिट डिजिट हमेशा कितना मिलेगा आपको, एक मिलेगा। क्या ये दोनों बातें आप सभी को याद रहेंगी? इन्हें आप एक टेबल बना के बहुत आराम से समझ सकते हो, ठीक है। याद करने की, देखो रटने की आवश्यकता नहीं है, याद करने के आप हजारों तरीके ढूंढ सकते हो। जैसे हमने कहा ये चार है और ये कितना है मेरे भाई, नौ। एक बढ़िया सी टेबल बना लेते हैं इनके रूल की, बढ़िया सी क्या कर लेते हैं, टेबल बना लेते हैं, ठीक है। ये लीजिए, आप समझ लीजिए। यहां पर आपको लिखने हैं सम, ठीक है, और यहां पर आपको क्या लिखना है, विषम, ठीक है। आराम से समझ लीजिए, ठीक है। सम मतलब हो गया इवन और ये मतलब क्या हो गया, ऑड। देखो जब भी अगर चार की पावर क्या होती है, इवन नंबर होता है। चार की पावर क्या होती है, इवन नंबर, तो यूनिट डिजिट कितना मिलता है, छह। और चार की पावर ऑड नंबर होता है तो यूनिट डिजिट कितना मिलता है, चार। नौ की पावर अगर इवन नंबर होता है यूनिट डिजिट वन और ऑड होता है तो कितना मिलता है मेरे भाई, नौ मिलता है। ये टेबल हर किसी को याद रहेगी, ठीक है। ये आपका दूसरा बेसिक रूल होता है, ये आपका दूसरा बेसिक रूल है। देखो मैंने अभी तक दो रूल बता दिए, एक तो बताया जीरो एक पांच और छह, उसकी पावर कितना भी कर दो यूनिट डिजिट जीरो एक पांच और कितना मिलेगा, छह मिलेगा। दूसरा अगर मैं आपसे बात करूं, दूसरा अगर आपसे बात करी जाए, मैंने जो रूल बताया वो चार और नौ के लिए बताया। मैंने ये भी बताया कि किस तरीके से ये रूल आपको फॉलो करने होते हैं। मैं आपको एक एक चीज एग्जाम्पल के साथ समझाते हुए चल रहा हूं। आई बात समझ में कि अगर नौ की पावर अगर ऑड नंबर है, नौ की पावर में अगर ऑड नंबर है तो यूनिट डिजिट हमेशा आपको कितना मिलेगा, नौ। अगर चार की पावर में ऑड नंबर है तो यूनिट डिजिट कितना मिलेगा, चार। अगर नौ की पावर इवन है तो यूनिट डिजिट कितना मिलेगा, एक। अगर चार की पावर इवन है तो यूनिट डिजिट कितना मिलेगा, छह। आई बात समझ में? एग्जाम्पल कर लो, एक एग्जाम्पल लिख लेते हैं, ठीक है। जैसे आपसे मिल गया, आपसे बोल दिया फोर थर्टी सेवन की पावर, सॉरी थर्टी सेवन मत कीजिए, फोर थर्टी नाइन की पावर फाइव फोर्टी वन, ठीक है, प्लस आपसे बोल दिया थ्री फोर्टी फोर की पावर सेवन नाइन टू, आपसे ये बोल दिया गया और बोला गया इस फ्रैक्शन का यूनिट डिजिट बताओ, इस फ्रैक्शन के इकाई के अंक को बताओ, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर यूनिट डिजिट कितना मिल गया आपको, नाइन मिल गया, और ऊपर जो पावर है, पावर कैसी है, पावर इवन है कि ऑड है? आप देखोगे कि पावर कैसी है, विषम संख्या है। पावर में क्या है आपका, विषम संख्या है। अगर नौ की पावर विषम संख्या होती है, नौ की पावर विषम संख्या होती है तो आपको यूनिट डिजिट कितना मिलता है, नाइन। आ गई बात समझ में? अगर नौ की, अगर यहाँ पे चार की बात आ गई है, अगर चार की पावर, अगर चार की पावर, अगर चार की पावर कैसी संख्या होती है, सम संख्या, चार की पावर अगर सम संख्या होती है, यूनिट डिजिट कितना होता है मेरे भाई, छह। नौ और छह कितना हो गया मेरे भाई, नौ छह कितना होता है मेरे भाई, आराम से जोड़िए, नौ और छह कितना हो गया, पंद्रह हो गया। मतलब इस फ्रैक्शन का यूनिट डिजिट आपका कितना होना चाहिए, पांच होना चाहिए। इस फ्रैक्शन का यूनिट डिजिट आपका कितना होना चाहिए, पांच होना चाहिए। इसमें किसी को कोई दिक्कत, किसी को कोई समस्या तो नहीं है ना, ठीक है। अगर किसी को कोई समस्या है तो मुझे आराम से बताइए, ठीक है। अगर ऑड नंबर होता है तो चार और नौ, इवन नंबर होता है तो क्या होता है, छह और कितना होता है, एक होता है। इसमें किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है ना? आराम से मैंने सवाल एकदम बता दिया कि नौ की पावर अगर फाइव फोर्टी वन है तो यूनिट डिजिट कितना होना चाहिए, नाइन होना चाहिए। अगर यहाँ पे फोर है, मतलब ये च-, चार की पावर यहाँ पे सेवन नाइनटी टू है, सेवन नाइनटी टू इवन नंबर है या ऑड नंबर है, पावर में ऑड नंबर है इवन नंबर, वो देखो पावर में कैसा नंबर है, इवन नंबर। अगर चार है, चार की पावर में अगर इवन नंबर होता है तो यूनिट डिजिट कितना होता है, छह। नौ और छह कितना हो गया, पंद्रह, यानी कि इस फ्रैक्शन का यूनिट डिजिट कितना होना चाहिए, पांच होना चाहिए। अब इस रूल का इंप्लीमेंट कहां पर होता है उस बात को बहुत ध्यान से समझना। इस रूल का इंप्लीमेंट कहां होता है उस बात को आप बहुत आराम से समझने का प्रयास करना। जैसे मैंने आपसे एक सवाल पूछा, मैंने आपसे सवाल पूछा चार की पावर एक प्लस नौ की पावर दो प्लस चार की पावर तीन प्लस नौ की पावर चार, ठीक है, थोड़ा आराम से लिख लेते हैं, प्लस नौ की पावर चार एंड सो ऑन दैट, नाइन की पावर कितना हो गया मेरे भाई, हंड्रेड। नाइन की पावर कितना हो गया मेरे भाई, हंड्रेड। आपसे पूछा जाए, ऐसे सवाल आए हुए हैं, ठीक है, ये एक अच्छा सवाल है। ऐसे सवाल अगर आपके पास आए, आपके लिए क्वेश्चन है अच्छा, आप इंपोर्टेंट करके लिख सकते हैं।
आपके लिए एक अच्छा और बेहतरीन क्वेश्चन है, आप इंपॉर्टेंट करके आराम से इसे लिख सकते हो। देखो भाई, अगर आपसे पूछा जाए कि इसका यूनिट डिजिट क्या होगा, इसका इकाई का अंक क्या होगा, तो बता सकते हैं आप। देखो अब यहाँ पर काम करता है आपका फंडामेंटल, ठीक है। जो मैं कहता हूँ ना, कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो सिर्फ किससे काम करते हैं, आपके फंडामेंटल से काम करते हैं, तो वो आपको समझने चाहिए बहुत आराम से। कैसे समझ सकते हैं आप, आराम से समझो। देखो मेरे भाई, अच्छा चार की पावर एक करोगे तो यूनिट डिजिट कितना मिलेगा आपको, चार। ये बात सबको पता है ना। चार की पावर एक करें तो यूनिट डिजिट कितना मिलेगा आपको, चार। वहीं नौ की पावर दो यानी कि नौ नम कितना हो गया, इक्यासी, यानी यूनिट डिजिट कितना मिलेगा, एक। ठीक है। अच्छा वैसे भी हमने सीखा हुआ था कि चार की पावर जब भी ऑड होता है तो यूनिट डिजिट कितना मिलता है, चार, और नौ की पावर इवन होता है तो यूनिट डिजिट कितना मिलता है, हमेशा एक। जब आप यहाँ पे पैटर्न को ऑब्जर्व करोगे तो दो को जब आप जोड़ोगे, जब आपने दो फ्रैक्शंस को जोड़ा तो आपको जो यूनिट डिजिट मिलेगा वो कितना मिलेगा, पांच मिलेगा। आई बात समझ में? आप नौ की पावर दो और चार की पावर एक को जोड़ के देखिए, उसका जो यूनिट डिजिट मिलेगा वो आपको कितना मिलेगा, पांच मिलेगा कि नहीं मिलेगा? मैंने क्या कहा, चार की पावर एक मतलब चार, नौ की पावर दो मतलब कितना हो गया, देखो चार की पावर एक मतलब कितना होता है, देखो आराम से समझते हैं, ठीक है। जैसे मैंने आपसे कहा, मैंने आपसे कहा कि अगर चार की पावर एक मतलब कितना हो जाएगा, चार। नौ की पावर दो अगर देखोगे नौ नम कितना होता है, इक्यासी। अगर मैं सिर्फ यूनिट डिजिट की बात करूं तो इसका यूनिट डिजिट चार, इसका यूनिट डिजिट एक, दोनों को जोड़ोगे तो कितना मिलना चाहिए मेरे भाई, पांच आना चाहिए यूनिट डिजिट, जो मैंने यहां पर लिखा हुआ है। बात समझ में आई आप सभी लोगों के, पांच लिखा हुआ है। फिर वैसे ही इसको भी जोड़ोगे तो मतलब इन दोनों का भी यूनिट डिजिट जो आएगा जोड़ के वो कितना आएगा, पांच आएगा, बीच में प्लस का साइन है। ऐसे ही करके आपको सबकी तरफ देखना है। अच्छा अब एक बात और समझिए, अच्छा अगर मैं आपसे कहूं कि दो प्लस दो प्लस दो, इसका मतलब कितना होता है मेरे भाई, छह। इसका मतलब क्या होता है कि जब बीच में प्लस होता है मतलब दो को कितने बार मल्टीप्लाई किया गया, तीन बार मल्टीप्लाई किया गया। यही तो हुआ कि दो तीन बार लिखा गया है, तीन बार प्लस किया गया, मतलब दो कितने बार लिखा गया, तीन बार लिखा गया, दो तीन मतलब कितना हो जाना चाहिए, छह। इसमें किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है ना। जैसे मैं चार प्लस चार प्लस सॉरी चार प्लस चार प्लस चार, अगर इसको जोड़ोगे तो कितना हो जाना चाहिए, ट्वेंटी फोर। अब आया कैसे हो, अब आया कैसे हो, सॉरी कितना होना चाहिए, सिक्सटीन होना चाहिए। आया कैसे होगा मेरे भाई, चार जो है वो कितने बार लिखा गया, एक दो तीन और चार, कितने बार लिखा गया, चार, यानी कि कितना आ गया मेरे भाई, सिक्सटीन आ गया। ठीक है, अब वैसे ही कहानी यहां पर समझो, टोटल कितने नंबर्स हैं, टोटल कितने तक गई है सीरीज, हंड्रेड तक गई हुई है। आपने दो को लेके एक पेयर बनाया, नंबर कितने दे रखे, हंड्रेड, दो को लेके एक पेयर बना रहे हो तो सौ संख्याओं के कितने पेयर बन जाएंगे, पचास पेयर बन जाएंगे। ये बात सबको समझ में आती है। मैंने दो को लेके एक पेयर बनाया, टोटल मिला के हंड्रेड नंबर थे, तो किल मिला के जो ये प्लस पांच आ रहा है, प्लस पांच आ रहा है, ऐसी ये प्लस पांच आ रहा है, ये सौ डॉट कितने टाइम्स आ रहा होगा, फिफ्टी क्या आ रहा होगा, टाइम्स आ रहा होगा। अगर पांच को पचास बार किया गया है तो मतलब पांच इंटू पचास, यानी कि जो इसका यूनिट डिजिट आना चाहिए था वो कितना आना चाहिए था, सिर्फ जीरो आना चाहिए था। बात समझ में आई? एक बार और समझते हैं। मैंने आपसे क्या कहा, मैंने कहा चार की पावर एक, नौ की पावर दो, चार की पावर तीन, नौ की पावर चार, सो ऑन दैट, नौ की पावर कितना लिख दिया गया, हंड्रेड लिख दिया गया। आपसे बोला गया इस फ्रैक्शन का यूनिट डिजिट बनाओ, तो मैंने दो दो के पेयर में बनाना शुरू कर दिया। मैंने ये क्वेश्चन किसके पेयर में बनाना शुरू कर दिया, दो दो के पेयर में बनाना क्या कर दिया, शुरू कर दिया। दो दो के पेयर में बनाना क्या कर दिया, शुरू। अगर चार की पावर एक करोगे चार, नौ की पावर दो करोगे कितना होता है इक्यासी। दोनों के यूनिट डिजिट को जोड़ो, यूनिट डिजिट का कॉन्सेप्ट है तो आपने जोड़ना भी यूनिट डिजिट को है। तो चार और एक कितना हो गया मेरे भाई, पांच। मतलब इन दोनों को जब मैंने सॉल्व किया तो यूनिट डिजिट मुझे जो मिला वो कितना मिला मेरे भाई, पांच मिला। यूनिट डिजिट कितना मिल गया, पांच मिल गया। ऐसे ही इन दोनों को भी सॉल्व करोगे तब भी यूनिट डिजिट कितना मिलेगा, पांच। पांच ही तो मिलेगा ना। चार की पावर तीन, चार की पावर तीन कहने का मतलब क्या होता है, चार की पावर जब भी ऑड होता है, तीन कैसे पावर है, ऑड पावर है, और चार की पावर जब भी ऑड होता है तो यूनिट डिजिट कितना होता है, चार। और नौ की पावर चार है यानी कि इवन नंबर है, नौ की पावर कैसा नंबर है, इवन नंबर है, सम संख्या है, तो यूनिट डिजिट कितना होगा, वन। तब भी आपको कितना मिलेगा, पांच मिलेगा। अब ये ऐसे ही पांच कितने बार आ रहा होगा, पचास बार ही तो आएगा ना। टोटल मिला के कितने नंबर हैं, सौ नंबर हैं। आप दो से एक का पेयर बना रहे हो, दो नंबर से एक का पेयर बना रहे हो, टोटल मिला के सौ नंबर, तो कितने पेयर्स बन जाएंगे, पचास पेयर बन जाएंगे। मतलब ये पांच कितनी बार आएगा, पचास बार। जैसे यहाँ पे चार चार बार आया हुआ था तो मैंने चार को कितने बार मल्टीप्लाई किया है, चार बार। दो यहां पर तीन बार ऐड किया गया था तो मैंने दो को मल्टीप्लाई किया तीन बार। वैसे ही अगर पांच कितने बार आ रहा है, पचास बार आ रहा है, तो पचास भी कितने कितने बार मल्टीप्लाई होगा, पचास बार। तो पांच इंटू पचास बराबर कितना होता है, ढाई सौ। ढाई सौ यानी कि यूनिट डिजिट कितना होना चाहिए था इस फ्रैक्शन का, जीरो होना चाहिए था। यूनिट डिजिट इस फ्रैक्शन का कितना होना चाहिए था, जीरो होना चाहिए था। किसी को कोई दिक्कत है इस सवाल को समझने में? बहुत आराम से और बहुत अच्छे तरीके से मैंने आपको समझाया, पूरे बेसिक को ध्यान रखते हुए कि फंडामेंटल का यूज आपको कहां पर करना चाहिए, कहां पर नहीं करना चाहिए। ये बात आप लोगों के समझ में आई। इसी पर यह सवाल को थोड़ा सा पलट के एक और चीज बना दी जाती है। जैसे आप कहते हो चार की पावर एक, नौ की पावर दो, चार की पावर तीन, नौ की पावर चार, एंड सो ऑन दैट, कहां तक, नौ की पावर हंड्रेड तक।
देखो मेरे भाई, जो प्रीवियस क्वेश्चन था वहाँ पर क्या थे? प्लस के साइन थे। जो प्रीवियस क्वेश्चन था वहाँ पर किसके साइन थे मेरे भाई? प्लस के साइन थे। लेकिन जो अभी बाद का क्वेश्चन है इस पर आपके किसके साइन है? मल्टीप्लाई के साइन है। इस पर किसके साइन है आपके? मल्टीप्लाई के साइन है। ठीक है, तो कैसे हो सकता है, एक बात आराम से समझ लो। चार की पावर एक अगर आप करोगे तो यूनिट डिजिट कितना आएगा? चार। नौ की पावर दो करोगे यूनिट डिजिट कितना आ जाएगा? वन। मतलब आपने इन दोनों से जब मल्टीप्लाई करके यूनिट डिजिट को देखा तो आपको कितना मिला मेरे भाई? चार मिला। यूनिट डिजिट को जब आपने मल्टीप्लाई किया तो आपको कितना मिला? चार। वहाँ प्लस था पिछले क्वेश्चन में, इस वाले क्वेश्चन में मल्टीप्लाई है, चार की पावर एक चार, नौ की पावर दो इक्यासी, इक्यासी का यूनिट डिजिट कितना हो गया? वन। इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो कितना मिलेगा? चार। वैसे ही इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे फिर से यूनिट डिजिट कितना मिलेगा? चार। अब एक बात को और समझो, जैसे दो गुणा दो गुणा दो है, इसका मतलब कितना होता है? दो गुणा दो चार, चार दूनी कितना होता है मेरे भाई? आठ। और आठ मतलब ही क्या होता है? टू की पावर कितना होता है? थ्री। दो को कितने बार गुणा किया गया? तीन बार गुणा किया। अगर गुणा किया जाता है तो वो चीज पावर में चली जाती है, प्लस किया जाता है तो वो चीज क्या होती है? मल्टीप्लाई। अगर गुणा में होते हैं तो वो चीज पावर में चली जाती है, और अगर प्लस किया जाता है, यहीं पर लिख दूँ two plus two plus two, तो ये क्या कर दिया जाता है? मल्टीप्लाई, यानी कि कितना कर दिया जाता है? छह। बात समझ में आ रही है ना सभी लोगों के? अब सेम कहानी यहाँ पर भी है कि टोटल मिला के नंबर्स आपको कितने दे रखे हैं मेरे भाई? हंड्रेड नंबर्स दे रखे हैं। दो से मिलके आप एक का पेयर बना रहे हो, दो से मिलके आप क्या कर रहे हो? एक का पेयर बना रहे हो। दो से मिलके अगर आप एक का पेयर बना रहे हो तो टोटल मिला के कितने पेयर बनेंगे? एक चार गुणा, इसको थोड़ा और नीचे लिख लेते हैं, ठीक है, इसको थोड़ा और निकल लेते हैं, चार गुणा चार, फिर एक और पेयर निकाल के वो फिर चार, ऐसे कितने टाइम्स बन जाएँगे मेरे भाई? ये पचास बार। मतलब ये चार कितने बार आएगा? पचास बार। अगर दो यहाँ पे तीन बार आया था मतलब ये बना था दो की पावर तीन, अगर चार के पचास बार आ रहा है तो चार की पावर कितना बनेगा? पचास। और अभी अभी आपने मुझसे सीखा है कि किसी संख्या का यूनिट डिजिट अगर चार होता है और उसकी पावर कैसी संख्या होती है? एक इवन संख्या होती है, तो वो जो यूनिट डिजिट होता है वो कितना होता है मेरे भाई? छह होता है। मतलब इस वाले फ्रैक्शन का यूनिट डिजिट कितना हो जाएगा? छह हो जाएगा। दोनों क्वेश्चन को आप लोग समझ गए हैं अच्छे तरीके से, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है इन दोनों क्वेश्चंस को समझने में? ठीक है, मैं बहुत आराम से और बहुत प्यार से आपको कुछ चीजें समझा रहा हूं मेरे भाई, ठीक है, आपको बस आराम से समझने का प्रयास करना है। मैंने आपसे कहा, मैंने आपके सामने दो सवाल रखे हुए थे, ठीक है, ये देखो, ये डायरेक्ट कॉन्सेप्ट पर आने वाले सवाल हैं, डायरेक्ट कॉन्सेप्ट पर पूछे जाने वाले सवाल हैं। एक चीज और होती है साइक्लिसिटी फैक्टर, वो आपको बता दिया जाएगा तो इन रूल्स की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, लेकिन ऐसे वाले क्वेश्चन के लिए रूल की आवश्यकता जरूर होती है मेरे भाइयों। ठीक है, इसको थोड़ा सा यहाँ पे ये नौ, ठीक है, चार की पावर एक, नौ की पावर दो, इस तरीके से लिखा गया। यहाँ पर आपका क्या लिखा गया था? प्लस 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 था। अगले वाले क्वेश्चन में क्या था? मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई, ठीक है, दोनों क्वेश्चन के अंतर को समझना। चार और एक यूनिट डिजिट कितना आ जाएगा? पांच। फिर यहाँ से यूनिट डिजिट पांच, ऐसे करके कितने पेयर्स बन जाएंगे? सबको जोड़ोगे तो पचास पेयर बन जाएंगे। पांच कितने बार आएगा? पचास बार आएगा। जैसे मैंने यहाँ पे समझाया कि दो प्लस दो प्लस दो तो कितना होता है? दो इंटू तीन यानी कि कितना बराबर छह। अगर प्लस में है, अगर वो ऐड करा जा रहा है तो वो क्या हो जाता है? मल्टीप्लाई। जितने बार ऐड करा गया उतने बार मल्टीप्लाई, जितने बार ऐड करा गया, कितने बार ऐड करा गया? पचास बार ऐड करा गया तो पचास से मल्टीप्लाई, पांच इंटू पचास बराबर कितना हो गया? ढाई सौ। तो यूनिट डिजिट कितना आ गया भाई आपका? जीरो। अगर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखोगे मेरे भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखोगे तो चार और नौ अगर यूनिट डिजिट देखोगे तो कितना आया मेरे भाई? चार, फिर चार, फिर चार, ऐसे करके कितने बार आएगा? पचास बार। सौ संख्याएं हैं, दो संख्याओं से एक का पेयर बना रहे हो तो कितने बार आएगा? पचास बार। जैसे मैंने आपसे कही कि दो इंटू दो इंटू दो, दो इंटू दो इंटू दो, दो इंटू दो इंटू दो कितना हो गया मेरे भाई? आठ हो गया। मतलब क्या है, जब भी मल्टीप्लाई की बात आएगी तो दो को जितने बार लिखा गया वो कहां चला जाएगा? पावर में चला जाएगा। वो कहां चला जाएगा? पावर में चला जाएगा। मतलब दो की पावर तीन और दो प्लस दो प्लस दो होगा तो वो क्या हो जाएगा? मल्टीप्लाई में आ जाएगा। वैसे यहाँ पे देखो तो चार आया कितने बार? यहाँ पे पचास बार। किस में आया? मल्टीप्लाई में, मतलब चार की पावर पचास हो जाएगा। आ गई बात आपको समझ में? मल्टीप्लाई में जब भी होता है तो पावर में चला जाता है, प्लस में जब भी होता है तो मल्टीप्लाई में चला जाता है। ये बात आपको ध्यान रखनी होती है। तो चार इंटू पचास, और अभी अभी रूल आपको बता रखा है कि चार की पावर जब भी कोई संख्या कैसी होती है? इवन। चार की पावर में पचास कैसी संख्या है? इवन संख्या है, एक सम संख्या है, तो यूनिट डिजिट इस संख्या का कितना होना चाहिए? छह। दोनों क्वेश्चन के अंतर को बहुत आराम से और बहुत प्यार से समझना, ठीक है। आज मैंने आपको कुछ किस चीज चीज के मैंने भाई मैंने आपको आज एक मिनट, हाँ बच्चों, मैंने आपको आज बहुत सारी चीजें बताई हैं। सबसे पहली चीज मैंने आपको क्या बताई मेरे भाई कि number systems हम स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। देखो आपको बेसिक टू एडवांस हर तरीके के क्वेश्चंस बताए जाएंगे, बस थोड़ा सा पेशेंस रखना, ठीक है। ऐसा नहीं कि मैं पहले दिन ही बहुत अच्छा या बहुत भौकाली सवाल बता दूं फिर उसके बाद आप कहो कि नहीं बाकी बच्चों को तो समझ में ही नहीं है। हमें बेसिक से चलना है, ठीक है। सबसे पहले मैंने आपको बताया कि पांच टॉपिक हैं आपके number systems के अंदर, unit digit, number of factors, number of zeros, divisibility और चौथा पांचवा क्या बताया मैंने आपको? रिमाइंडर। मैंने कहा था तीन टॉपिक आपसे पूछे जाते हैं, डिविजिबिलिटी, रिमाइंडर, यूनिट डिजिट आपसे पूछा जाता है। कभी कभार एक आध सवाल आपका फैक्टर से रिलेट करता हुआ या नंबर ऑफ जीरो से रिलेट करता हुआ भी आएगा।
उसके बाद मैंने आप लोगों को एक बहुत बेहतर तरीके से बताया कि यूनिट डिजिट होता क्या है, यूनिट डिजिट होता क्या है। और जहाँ पर भी सवाल यूनिट डिजिट का आ जाए मतलब आपको यूनिट डिजिट को ही देखना है, उसके अलावा बाकी नंबर से आपका कोई वास्ता नहीं है। ये बात समझ में आ गई। मैंने आप लोगों को बताया इसका यूनिट डिजिट कितना होना चाहिए, नाइन। जैसे कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर लो, जैसे यहाँ पे 23 प्लस कितना था, बयालीस था, 23 प्लस बयालीस बोला जाए इसका यूनिट डिजिट कितना होगा, तो मुझे सिर्फ यूनिट डिजिट से ही वास्ता होना चाहिए, इसके आगे कोई नंबर है मुझे कोई मतलब नहीं करना। तीन और दो मतलब इसका जो यूनिट डिजिट होना चाहिए वो कितना होना चाहिए मेरे भाई, पांच होना चाहिए। बात समझ में आ गई। जैसे मैंने यहां पर लिखा, अगर इसका यूनिट डिजिट देखना है तो तीन और दो पांच, पांच और एक छह, छह और एक कितना हो गया मेरे भाई, सात। मुझे सिर्फ यूनिट डिजिट से मतलब है, बाकी किसी चीज से मतलब नहीं। यहां देखो तीन पंचे कितना होता है मेरे भाई, पंद्रह, पंद्रह मतलब यूनिट डिजिट कितना आ जाएगा मेरे भाई, पांच आ जाएगा। इधर देखो प्लस आए माइनस आए मल्टीप्लाई आए कोई दिक्कत नहीं है, तो कितना हो जाएगा दो और पांच, पांच और दो, बीच में प्लस का निशान है तो दोनों ऐड हो जाएंगे, पांच और दो कितना हो गया सात, माइनस एक, यहां पर क्या है माइनस का क्या है एक है, सात माइनस एक मतलब यूनिट डिजिट बिल भी कितना आ गया भाई आपका छह आ गया। किसी को कोई दिक्कत इस बात में? आराम से। उसके बाद मैंने आपको सबसे पहला रूल बताया, मैंने क्या बताया, जीरो एक पांच छह जहां जहां पर भी दिखे उसकी पावर कितना भी कर दिया जाए, यूनिट डिजिट ऑलवेज भी है कितना भैया जीरो एक पांच और क्या भैया छह। अलग अलग एग्जाम्पल से मैंने आपको कहानी समझाई और उसके बाद मैंने आपको कहा इसको लिखने का तरीका क्या होना चाहिए, ये कि जीरो की पावर कितना भी कर दिया जाए, एन मतलब कितना भी कर दिया जाए, अगर किसी नंबर का किसी डिजिट नंबर का यूनिट डिजिट क्या है भाई आपका जीरो है, उसकी पावर में आप लाख करोड़ कितना अरब खरब कर दीजिए, हमेशा यूनिट डिजिट जीरो। एक की पावर कितना कर दीजिए यूनिट डिजिट एक, पांच की पावर कितना कर दीजिए यूनिट डिजिट पांच, छह की पावर कितना कर दीजिए यूनिट डिजिट कितना हो जाएगा छह। मैंने आपको एग्जांपल्स भी बताए, मैंने कहा एक हजार है मतलब यूनिट डिजिट कितना है जीरो, जीरो की पावर कितना कर दूं यूनिट डिजिट जीरो, छह है छह की पावर कितना कर दिया जाए यूनिट डिजिट छह, एक है कितना कर सॉरी एक है यूनिट पावर कितना कर दिया जाए यूनिट डिजिट कितना एक, छह आया फिर से पावर कितना कर दिया जाए यूनिट डिजिट छह, छह और छह बारह, बारह और एक तेरह, तेरह यानी कि यूनिट डिजिट कितना होगा मेरे भाई तीन होगा, यूनिट डिजिट कितना होगा तीन। वैसे ही यहां पे वाले सवाल को देख लो, यहां पर यूनिट डिजिट कितना आ जाएगा पांच, यहां पर यूनिट डिजिट कितना आ जाएगा छह, छह और पांच कितना हो गया ग्यारह, ग्यारह यानी कि यूनिट डिजिट कितना आएगा आपका एक आएगा। बात समझ में आ गई, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है। इसके बाद अगला कॉन्सेप्ट जो हमने पढ़ा था वो चार और नौ के लिए पढ़ा था। मैंने आपको बताया था चार और नौ के लिए स्पेशल रूल बताया था। रूल क्या बताया था कि चार की पावर जब भी कोई विषम संख्या होती है तो यूनिट डिजिट कितना होता है मेरे भाई चार, और चार की पावर जब भी ऑड सॉरी सम संख्या होती है और इवन नंबर होता है तो यूनिट डिजिट कितना होता है मेरे भाई छह होता है। ये मैंने आपको प्रैक्टिकली करके भी बताया। यहां पर यूनिट डिजिट आपको कितना था चार, चार की पावर चार सौ अब ये चार सौ सतानवे इवन संख्या है या ऑड संख्या है? सबसे पहले तो इसको देखो सर, ये एक ऑड संख्या है, एक विषम संख्या है। विषम संख्या सम संख्या किसी बच्चे को नहीं पता है कैसे पहचानते हैं, तो मैंने उसको भी बताया कि सम संख्याएं क्या होती हैं मेरे भाई, जो दो चार छह आठ और कितना होता है जीरो। जिन संख्याओं के अंत में आपको ये अंक दिख रहे हैं जीरो दो चार छह और कितना दिख रहा है आठ दिख रहा है, तो वो सम संख्याएं कहलाती हैं। और जिनके अंत में आपको दो चार छह आठ जीरो नहीं दिख रहा है वो कैसी संख्याएं कहलाती हैं? विषम। मैंने एग्जाम्पल भी दिया, जैसे एक सौ चौवालीस, चौवालीस में मुझे यहाँ पे इकाई का अंक चार दिख रहा है। अगर इकाई का अंक जीरो दो चार छह और आठ दिख रहा है मतलब वो सम संख्या ना, अगर ये नहीं दिख रहा है तो वो कैसी संख्या हो गई? विषम संख्या हो गई। यही चीज मैंने आप लोगों को बताई। इसके बाद मैंने आपको चार के रूल के लिए कुछ एग्जाम्पल भी बताए। मैंने कहा चार की पावर अगर चार सौ सत्तानवे है, ये चार सौ चौवालीस की पावर चार सौ सत्तानवे दे रखा है, मतलब ये फोर है। फोर की पावर अगर ऑड दे रखा है तो यूनिट डिजिट इसका कितना होना चाहिए? चार हो जाना चाहिए। अगर इवन they रखा है तो यूनिट डिजिट कितना हो जाना चाहिए? छह हो जाना चाहिए। बहुत अच्छे तरीके से समझाया। उसके बाद मैंने नौ के नौ की आपको इकाई के अंक के लिए मैंने आपको बताया कि अगर नौ की पावर एक होता तो यूनिट डिजिट कितना होता है? नाइन। अगर नौ की पावर अगर सम संख्या होती है तो यूनिट डिजिट कितना होता है मेरे भाई? वन होता है। तो यहाँ पे से अपने आप को एक टेबल पता चली कि अगर चार की पावर सम संख्या है, अगर चार की पावर कैसी संख्या है मेरे भाई? सम संख्या है, तो यूनिट डिजिट हमेशा छह। नौ की पावर सम संख्या है, यूनिट डिजिट हमेशा एक। चार की पावर विषम संख्या है, यूनिट डिजिट हमेशा चार। नौ की पावर विषम संख्या ऑड संख्या है, यूनिट डिजिट विल बी कितना भैया? नाइन। और उसके बाद मैंने आपको एक एग्जांपल भी कराया, जैसे यहाँ पे नौ की पावर 541 था, 541 कैसा डिजिट होता है? सम संख्या है, विषम है, इवन है, ऑड है, तो आप कहोगे ऑड है। और नाइन की पावर जब भी ऑड होता है तो यूनिट डिजिट कितना होता है? नाइन। और वैसे ही चार की पावर जब भी इवन होता है तो यूनिट डिजिट कितना होता है? छह। नौ और छह कितना हो गया? पंद्रह, यानी कि यूनिट डिजिट कितना आ गया भाई इस पूरे फ्रैक्शन का? पांच आ गया। मैंने कहा इस क्वेश्चन के इंप्लीमेशन पर आपके एक सवाल पूछा जाता है जो इस तरीके से पूछा जाता है, चार की पावर एक प्लस नौ की पावर दो प्लस चार की पावर तीन प्लस नौ की पावर चार। ये सवाल आपके पास बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है, प्रीवियस ईयर पेपर्स में बहुत बार देखा गया है, ठीक है, ऐसे तो नहीं, बस सी सेट वगैरह के पेपर्स में देखे जाते हैं इस तरीके का सवाल, ठीक है। देखो अगर आप यूकेपीएस सॉरी यूकेपीसीएस का पेपर देखोगे, ठीक है, तो आपको वहां पर दिखेगा कि अर्थमेटिक का रोल थोड़ा सा ज्यादा है, ठीक है। तो आपको number system, simplification, surds indices, घातांक करनी वाले question, percentage, time speed distance, time and work, ये वाले क्वेश्चन आपको थोड़ा ज्यादा देखने को मिलेंगे और अच्छे लेवल के देखने को मिलेंगे, तो वहां तक हमने पहुंचना है। फिर इस सवाल के लिए मैंने आपको कहा था बेसिक काम आएगा। बेसिक क्या था? चार की पावर एक यानी कि चार, नौ की पावर दो, नौ की पावर दो यानी कि कितना होता है? नौ नम इक्यासी। यूनिट डिजिट को देखना है आपने, यूनिट डिजिट को देखना है। यूनिट डिजिट कितना है मेरे भाई यहाँ पर? वन है। यूनिट डिजिट कितना है मेरे भाई? वन। तो चार और एक अगर यूनिट डिजिट को जोड़ोगे तो कितना आएगा? पांच। वैसे ही दूसरे वाले नंबर से भी पांच। फिर मैंने आपको एग्जाम्पल से समझाया कि दो प्लस दो प्लस दो, अगर दो को तीन बार जोड़ा गया है मतलब दो को कितने बार गुणा किया गया? तीन बार क्या करा गया? गुणा किया। अगर जोड़ा है तो क्या करा गया होगा? गुणा किया होगा। अगर जोड़ा है तो क्या करा गया होगा? गुणा किया गया होगा। तो मतलब पांच है, पांच को कितने बार जोड़ा होगा? पचास बार। अच्छा, ये पचास किस तरीके से आया? आपको पता है कि दो से अगर हम एक पेयर बना रहे हैं, टोटल मिला के हंड्रेड नंबर से, तो कितने पेयर्स बन जाएंगे? पचास। मतलब पांच को कितने बार जोड़ा गया? पचास बार जोड़ा गया। तो पांच इंटू पचास बराबर कितना हो गया? दो सौ पचास। यानी कि इसका जो आंसर आना चाहिए था वो कितना आना चाहिए था? जीरो आना चाहिए था। बात समझ में आ गई है सभी लोगों की? किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है इस बात में? फिर एक लास्ट क्वेश्चन हम लोगों ने इसी को किया था कि अगर ये मल्टीप्लाई करके पूछ लिया जाए, अगर ये मल्टीप्लाई करके पूछ लिया जाए, मल्टीप्लाई करके अगर पूछ लिया जाए तो चार इंटू एक बराबर कितना हो गया मेरे भाई? चार। फिर ऐसे ही चार चार, और ये चार कितने बार आएगा मेरे भाई? फिफ्टी टाइम्स आएगा। और मैंने आपको बताया कि जब भी चीजों को मल्टीप्लाई किया जाता है, जब भी चीजों को मल्टीप्लाई किया जाता है तो जितने बार मल्टीप्लाई किया जाता है वो पावर में चला जाता है। दो को तीन बार मल्टीप्लाई कर दिया गया, मतलब दो की पावर तीन कितना हो गया मेरे भाई? आठ। वैसे ही यहां पर है चार को कितने बार, अब देखो यहां मल्टीप्लाई का साइन था तो इसलिए मल्टीप्लाई करा गया, पिछले वाले क्वेश्चन में प्लस का साइन था, यहां मल्टीप्लाई का साइन है, सब जगह देखोगे तो चार कितने बार आएगा? पचास, मतलब चार की पावर कितना हो गया? पचास। अगर ये चार की पावर कितना है? पचास, और आपको अभी अभी बता रखा है कि अगर किसी संख्या का यूनिट डिजिट चार है और उसकी पावर में अगर सम संख्या है, इवन नंबर है, तो उसका यूनिट डिजिट कितना होना चाहिए मेरे भाई? छह होना चाहिए। तो उसका यूनिट डिजिट कितना होना चाहिए? छह होना चाहिए। आई बात समझ में? तो बच्चों ये आप लोगों की एक बेसिक क्लास थी, एक डेमो क्लास थी, जहां पर हम लोगों ने किसको जाना था, number systems से आने वाले क्वेश्चंस को पहले हमने समझा, उसके बाद मैंने एक बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको यूनिट डिजिट का दिया है। इसके बाद मैं आपको एक ऐसी चीज बताऊंगा, आप लोग सोच रहे होंगे कि दो तीन सात आठ या बाकी नंबर्स अगर आ जाएं उनके लिए रूल्स, मैं आपको उनके लिए रूल्स नहीं बताने वाला। अब मैं आपको डायरेक्ट एक कॉन्सेप्ट बताऊंगा, ठीक है। आप लोगों की क्लास अब इस पर डेली आएगी, आप लोगों को जितनी से जितनी मदद कराई जा सकती है हम उतनी सारी टेस्ट सीरीज है, चाहे वो आपके पेपर्स हैं या मॉक टेस्ट हैं, जितने भी हैं वो आप सबको प्रोवाइड करे जाएंगे। ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ने की प्रयास करेंगे। बाकी के लिए नमस्कार।